यह दीनदयाल उपाध्याय चिकित्सालय कहाँ है?
आगे वाले चौराहे से बाएं मुड़कर।
बहुत शुक्रिया बेटा।
अम्मा, दोपहर का समय है, धूप तेज है, चलो मैं कार से छोड़ देता हूं।
वृद्धों, बीमारों और असहायों की मदद करना हम सबका कर्तव्य है। अच्छा, सब यह जानिए, चिकित्सालय, चौराहा, दोपहर शब्दों में से सभी शब्द वाक्यांशों को संक्षिप्त करके बने हैं। समझिए, चिकित्सालय अर्थात चिकित्सा के लिए आलय, चौराहा अर्थात चार राहों का समाहार, दोपहर अर्थात दो पहरों का समय। वाक्यांशों को इस प्रकार संक्षिप्त करके लिखना समास कहलाता है। समास शब्द का अर्थ होता है संक्षेपीकरण या संक्षिप्त करने की विधि। यह भी शब्द निर्माण की एक प्रक्रिया है। दो या दो से अधिक शब्दों के बीच में आने वाले विभक्ति आदि के चिन्हों को हटाकर उन्हें संक्षिप्त करना ही समास कहलाता है। अतः हम कह सकते हैं, आपस में संबंध रखने वाले दो या दो से अधिक शब्दों को मिलाकर संक्षिप्त करके नए शब्द बनाने की प्रक्रिया को समास कहते हैं। समस्त पद। समास रचना में प्रायः दो पद होते हैं। पहला पद पूर्व पद कहलाता है तथा दूसरा पद उत्तर पद। इन दोनों पदों को संक्षिप्त करने पर जो नया शब्द बनता है उसे समस्त पद कहते हैं। जैसे समस्त पद, पूर्व पद, उत्तर पद। यज्ञशाला, यज्ञशाला। चौराहा, चार राहा। नीलकमल, नील कमल। समास विग्रह। समस्त पद को फिर से पहले की अवस्था में अलग अलग करके उनके आपसी संबंधों को स्पष्ट करना समास विग्रह कहलाता है। जैसे यज्ञशाला, यज्ञ के लिए शाला, चौराहा, चार राहों का समाहार, नीलकमल, नीला है जो कमल। समास के भेद। समास के 6 भेद होते हैं। तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास, द्विगु समास, द्वंद्व समास, अव्ययी भाव समास, बहुव्रीहि समास। तत्पुरुष समास। घोड़ों की दौड़, घुड़दौड़, राजा का सिंहासन, राज सिंहासन। ऊपर के उदाहरणों में क्रम से पहला पद घोड़ों और राजा मुख्य यानी प्रधान नहीं है, बल्कि दौड़ और सिंहासन प्रधान पद हैं। इनके बीच से की तथा का विभक्ति चिन्हों को हटाकर समस्त पद बनाए गए हैं। ऐसा समास तत्पुरुष समास कहलाता है। अतः हम कह सकते हैं, जिस समास में समस्त पद का दूसरा पद प्रधान होता है, साथ ही पहले और दूसरे पदों के बीच के विभक्ति चिन्हों को हटाकर समास किया जाता है, उसे तत्पुरुष समास कहते हैं।
तत्पुरुष समास के विग्रह में विभक्ति चिन्हों का प्रयोग होता है, किंतु समस्त पद में उनको हटा दिया जाता है। तत्पुरुष समास के भेद। तत्पुरुष समास में कर्ता कारक को छोड़कर शेष छह कारकों के विभक्ति चिन्हों यानी परसर्गों का लोप होता है। इस आधार पर तत्पुरुष समास के छह भेद होते हैं। कर्म तत्पुरुष, इसमें कर्म कारक के विभक्ति चिन्ह को को हटा दिया जाता है, जैसे समस्त पद समास विग्रह। यश प्राप्त, यश को प्राप्त, ग्रामगत, ग्राम को गया हुआ। करण तत्पुरुष, इसमें करण कारक के विभक्ति चिन्हों के द्वारा और से को हटा दिया जाता है, जैसे समस्त पद समास विग्रह, हस्तलिखित, हाथ से लिखित, मन चाहा, मन से चाहा। संप्रदान तत्पुरुष, इसमें संप्रदान कारक के विभक्ति चिन्हों के लिए तथा को को हटा दिया जाता है, जैसे समस्त पद समास विग्रह, रसोई घर, रसोई के लिए घर, गुरु दक्षिणा, गुरु के लिए दक्षिणा। अपादान तत्पुरुष, इसमें अपादान कारक के विभक्ति चिन्ह से को हटा दिया जाता है, जैसे समस्त पद समास विग्रह, धनहीन, धन से हीन, भयभीत, भय से भीत। संबंध तत्पुरुष, इसमें संबंध कारक के विभक्ति चिन्हों का, की, के को हटा दिया जाता है, जैसे समस्त पद समास विग्रह, गंगा जल, गंगा का जल, भारतवासी, भारत का वासी। अधिकरण तत्पुरुष, इसमें अधिकरण कारक के विभक्ति चिन्हों में, पर को हटा दिया जाता है, जैसे समस्त पद समास विग्रह, वनवास, वन में वास, घुड़सवार, घोड़े पर सवार। कर्मधारय समास। महान है जो राजा, महाराजा, घन के समान श्याम, घनश्याम, नीला है जो कमल, नील कमल। ऊपर दिए गए उदाहरणों में दूसरा पद राजा, श्याम और कमल प्रधान है। इसमें महाराजा में महान विशेषण तथा राजा विशेष्य घनश्याम में घन उपमान जिससे तुलना की जाए तथा श्याम उपमेय जिसकी तुलना की जाए है। इसी प्रकार नीलकमल में भी नील विशेषण तथा कमल विशेष्य है। यहाँ पर कर्मधारय समास है। अतः हम कह सकते हैं जिस समास में उत्तर पद यानी दूसरा पद प्रधान हो और दोनों पदों में विशेषण विशेष्य या उपमेय उपमान का संबंध हो, वह कर्मधारय समास कहलाता है। कर्मधारय समास के कुछ उदाहरण इस प्रकार हैं। समस्त पद समास विग्रह। महादेव महान है जो देव, नील गाय नीली है जो गाय, चंद्रमुख चंद्र के समान मुख, घनश्याम घन यानी बादल के समान श्याम काला, परमानंद परम है जो आनंद, कृष्ण सर्प कृष्ण यानी काला है जो सर्प सांप, विद्याधन विद्यारूपी धन, भवसागर भवरूपी सागर।
द्विगु समास, चार राहों का समूह चौराहा, अष्ट यानी 8 अध्यायों का समाहार अष्टाध्यायी, तीन शूलों का समूह त्रिशूल। उदाहरणों में चौराहा, अष्टाध्यायी और त्रिशूल समस्त पदों में दूसरा पद राह, अध्याय और शूल प्रधान है। इनका पहला पद 4, अष्ट, 8 और त्रि संख्यावाची हैं। यह द्विगु समास है। अतः हम कह सकते हैं जिस समास में पहला पद संख्यावाची विशेषण हो और दूसरा पद प्रधान हो वह द्विगु समास कहलाता है। इसमें समस्त पद समूह का बोधक होता है। द्विगु समास के कुछ उदाहरण इस प्रकार हैं। समस्त पद समास विग्रह, दोपहर दो पहरों का समाहार, चौमासा चार मासों का समूह, नवरात्र नौ रात्रियों का समूह, त्रिवेणी तीन वेणियों का समूह, नवरत्न नौ रत्नों का समूह, पंचवटी पांच वटों का समूह, सतसई 700 दोहों का समाचार, शताब्दी 100 अब्दों यानी वर्षों का समूह। द्वंद्व समास, राजा और रंक, राजा रंक, बहन और भाई, बहन भाई, धूप और दीप, धूप दीप। ऊपर के उदाहरणों में राजा रंक, बहन भाई और धूप दीप में पूर्व यानी पहला और उत्तर यानी दूसरा दोनों पद प्रधान हैं। इनके बीच से और योजक शब्द को हटाकर समस्त पद बनाया गया है। इनमें द्वंद्व समास है। अतः हम कह सकते हैं जिस समास में दोनों पद प्रधान होते हैं वह द्वंद्व समास कहलाता है। द्वंद्व समास का विग्रह करने पर दोनों पदों के बीच और या अथवा में से किसी एक का प्रयोग होता है। द्वंद्व समास के कुछ उदाहरण इस प्रकार हैं। समस्त पद समास विग्रह, माता पिता, माता और पिता, राधा कृष्ण, राधा और कृष्ण, सीताराम, सीता और राम, दिन रात, दिन और रात, गंगा यमुना, गंगा और यमुना, पाप पुण्य, पाप और पुण्य, खरा खोटा, खरा या खोटा, गुण दोष, गुण अथवा दोष, गुरु शिष्य, गुरु और शिष्य, अपना पराया, अपना और पराया। अव्ययी भाव समास, पेट भरकर भरपेट, हाथी हाथ में, हाथों हाथ। ऊपर के उदाहरणों भरपेट और हाथों हाथ में पहला पद अव्यय है और इसी की प्रधानता है। इनमें अव्ययी भाव समास है। अतः हम कह सकते हैं जिस समास में पहला पद अव्यय हो और वही प्रधान हो तथा समस्त पद भी अव्यय बन जाए वह अव्ययी भाव समास कहलाता है। अव्ययी भाव समास के कुछ उदाहरण इस प्रकार हैं। समस्त पद समास विग्रह, आजीवन जीवन भर, आजन्म जन्म से लेकर जन्म भर, यथाशक्ति शक्ति के अनुसार, बेखटके खटके के बिना, प्रत्यक्ष आंखों के सामने, प्रतिक्षण प्रत्येक क्षण, यथाविधि विधि के अनुसार, रातों रात रात ही रात में, बेशक बिना शक के, बाकायदा कायदे के अनुसार।
बहुव्रीहि समास। लंबा है उदर जिसका, गणेश जी लंबोदर। चार हैं भुजाएं जिसकी, विष्णु चतुर्भुज। वीणा है पाणी में जिसके, सरस्वती वीणा पाणी। ऊपर दिए गए उदाहरणों में लंबोदर, चतुर्भुज और वीणा पाणी के दोनों पदों में से कोई भी पद प्रधान नहीं है, बल्कि इनमें किसी तीसरे अन्य पद गणेश, विष्णु और सरस्वती की प्रधानता है। यहाँ बहुव्रीहि समास है, अतः हम कह सकते हैं जिस समास में समस्त पद का कोई भी पद प्रधान न हो और समस्त पद किसी अन्य अर्थ का ज्ञान कराए, वह बहुव्रीहि समास कहलाता है। बहुव्रीहि समास के कुछ उदाहरण इस प्रकार हैं। समस्त पद समास विग्रह। दशानन दश यानी 10 हैं आनन जिसके, रावण। नीलकंठ नीला है कंठ जिसका, शिव। पीतांबर पीले हैं अंबर वस्त्र जिसके, कृष्ण। त्रिनेत्र तीन नेत्र हैं जिनके, शिव। पंकज पंक यानी कीचड़ में पैदा हुआ है जो, कमल। चतुर्मुख चार मुख हैं जिसके, ब्रह्मा। गिरिधर गिरी को धारण किया है जिसने, कृष्ण। चंद्रशेखर चंद्र है शेखर यानी माथे पर जिनके, शिव। कर्मधारय और बहुव्रीहि समास में अंतर। कुछ समस्त पदों में कर्मधारय और बहुव्रीहि दोनों समास हो सकते हैं, किंतु उनमें विग्रह करने के आधार पर ही समास का निर्धारण किया जाता है। यदि विग्रह करने पर समस्त पद के दोनों पदों में विशेषण विशेष्य का संबंध है तो कर्मधारय समास होगा, और यदि दोनों पद किसी अन्य पद की ओर संकेत करें तो बहुव्रीहि समास होगा। जैसे नीलकंठ नीला है जो कंठ, कर्मधारय समास। नीला है कंठ जिसका, शिव, बहुव्रीहि समास। पीतांबर पीला है जो अंबर, कर्मधारय समास। पीला है अंबर जिसका, कृष्ण, बहुव्रीहि समास। याद रखें, अनेक शब्दों को जोड़कर संक्षिप्त अर्थात छोटा बनाकर उन्हें एक शब्द या पद बना लेना समास है। समास से बना शब्द समस्त पद कहलाता है। समस्त पद को विस्तार देकर उसे पहली दशा में ले आना समास विग्रह कहलाता है। समस्त पद में दो पद होते हैं, पूर्व पद यानी पहला पद, उत्तर पद यानी दूसरा या बाद का पद। समास के छह भेद हैं: तत्पुरुष, कर्मधारय, द्विगु, द्वंद्व, अव्ययीभाव और बहुव्रीहि। तत्पुरुष समास के छह भेद होते हैं।